आज का जो टॉपिक है अपना प्यारा सा देश भारत का पड़ोसी देश गैस पाकिस्तान में बात करें काफ़ी सारे लोग काफ़ी समय से गैस परेशान चल रहे हैं और ये परेशान किस लिए चले महंगाई के वजह से चले तो काफ़ी कुछ आज हम डिस्कस करने वाले हैं। मैं हूँ Riteshsingh, आज इन्हीं के बारे में काफ़ी कुछ यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। इससे पहले हम आप लोग को बता दें गैस एक न्यूज़ के अकॉर्डिंग गृह युद्ध की संभावनाएं भी बताई जा रही है पाकिस्तान में। गृह युद्ध के मतलब पाकिस्तान के अंदर ही युद्ध होना और इनके पीछे रीजन है गैस जो महंगाई है, काफ़ी ज़्यादा महंगाई है। रीजन है कि आईएमएफ से भी काफ़ी ज़्यादा उधार लिया, सिर्फ आईएमएफ से ही नहीं, इनके अलावा भी काफ़ी सारे देश से उधार ले रखा है पाकिस्तान यहाँ पे। और देखिए महंगाई की अगर बात कीजिएगा ना तो गैस अड़तीस पॉइंट फोर टू प्रतिशत महंगाई हो गई थी। मतलब जो सामान पहले आप सौ रुपये में खरीदते थे ना, खरीदते थे ना वो आप कितना हो जाएगा एक सौ अड़तीस पॉइंट फोर टू रुपया हो जाएगा यहाँ पे, मतलब अड़तीस रुपया बढ़ गया। वही आप एक करोड़ का सामान लेते थे तो एक करोड़ अड़तीस लाख आपको पे करना होगा। तो छोटा रकम आपको महसूस नहीं होगा, जब वो बड़ा होता था तो आपको महसूस होगा। हालांकि महंगाई का कुछ ग्राफ देखिएगा, जो कि पाकिस्तान के महंगाई का कुछ ग्राफ है जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं।
ये कुछ
हालांकि अक्टूबर 2022 तक सब ठीक ठाक चल रहा था। यहाँ पे जनवरी है, अप्रैल है और जुलाई देखिए यहाँ पे सबसे ज़्यादा महंगाई कब हुई थी गैस, अप्रैल में देखने, देखने को मिली थी गैस लगभग अड़तीस परसेंट महंगाई, सबसे ज़्यादा महंगाई। इनके बाद अभी गैस बात करें तो अट्ठाईस परसेंट के अप्रोक्स महंगाई है, मतलब अभी भी काफ़ी ज़्यादा महंगाई है। मतलब जो सामान सौ में खरीदते हैं वो अभी आपको एक सौ अट्ठाईस में मिलने वाली है यहाँ पे। अब इस महंगाई से आप इससे रिलेट कर सकते हैं, जैसे कि पहले आप चावल सौ रुपये किलो खरीदते थे वो आप एक सौ अट्ठाईस रुपये किलो खरीदेंगे यहाँ पे। जो चीज़ पहले आप एक हज़ार में खरीदते थे वो आप बारह सौ रुपये में खरीदेंगे। तो इस अकॉर्डिंग गैस महंगाई आपको महसूस होने वाली है यहाँ पे। नाउ इस पाकिस्तान में अगर बात करें सिलेंडर की क्या कीमत है गैस, जो घरेलू सिलेंडर जो यूज किया जाता है तो ग्यारह पॉइंट आठ के जी का जो सिलेंडर गैस अट्ठाईस सौ तैंतीस रुपया लगता है यहाँ पे। सोचिए कितना महंगा है यहाँ पे। भारत में करीब अप्रोक्स हज़ार के अप्रोक्स होगा, वो भी पंद्रह के जी होता है यहाँ पे। ना वही पेट्रोल और डीजल का रेट बात करें गैस, पेट्रोल की कीमत है तीन सौ पाँच रुपये छत्तीस पैसा। भारत में वही बात करें अप्रोक्स सौ रुपये आप मान लीजिए या एक सौ दस रुपये आप मान लीजिए यहाँ पे। डीजल का कीमत कितना गैस तीन सौ ग्यारह रुपया है। तो समझ गए ना, महंगाई अभी आप देखे थे गैस कितना महंगाई है अभी अट्ठाईस परसेंट के अप्रोक्स महंगाई। तो जो सामान पहले सौ था तो वो आप एक सौ अट्ठाईस हो गया, जो दो सौ था तो आप दो सौ छप्पन हो गया। जोड़ते रहिए, अट्ठाईस परसेंट को बढ़ाते रहिए, महंगाई होते चलेगा यहाँ पे। ना इनके अलावा बात करें खाने का आइटम जितने भी गैस, आटा हो, तेल हो, प्याज हो, वो तो काफ़ी ज़्यादा महंगाई होगा अप्रोक्स है। बिजली बिल गैस बहुत ज़्यादा महंगाई हो गया। तो ये सब पे दाम कौन लगाता है गैस, जो पेट्रोल है, डीजल है, इस पे गैस सीधा के सीधा सरकार टैक्स जोड़ती है यहाँ पे। मान लीजिए पचास पे प्रति यूनिट बिजली बिल है, मतलब एक यूनिट बिजली बिल जलेगा तो पचास पे आपको पे करना होगा। भारत में सात रुपये, आठ रुपये, दस रुपये मान लीजिए, इससे ज़्यादा नहीं होता है यहाँ पे। मगर अभी भी आप देखो पाकिस्तान में, हालांकि अपने भारत में भी महंगाई है, मगर ऑलमोस्ट आदमी झेल पा रहा है। पाकिस्तान में इतना महंगाई है कि आदमी ही नहीं झेल पा रहा है।
जैसे
गैस बिजली का बिल पचास रुपये प्रति यूनिट किया ना, तो काफ़ी सारे लोग परेशान हो गए और फिर फाइनली गैस विरोध किए थे, फिर काफ़ी ज़्यादा सरकार का विरोध किया और सरकार ने बताया कि हम बहत्तर घंटा के अंदर है ना, हम आपका जो बिजली का रेट है ना वो घटा देंगे यहाँ पे। तो फाइनल गैस ये अभी जब मैं अभी वीडियो शूट कर रहा हूँ थोड़ा टाइम पहले ही गैस इन्हें अपडेट कर दिया गया।
तेरह रुपया कर दिया गया पाकिस्तानी रुपीज़ में। वही बात करें जो कॉमर्शियल जो बिजनेस के लिए यूज करते हैं इकतालीस रुपये करते हैं, मतलब बिजनेस के लिए तो अभी भी काफ़ी ज़्यादा महंगा है, मगर गैस जो घर वगैरह में यूज करते हैं वो तेरह रुपये करते हैं, तो काफ़ी कम है। आखिर ऐसा क्या रीजन है गैस जो इतना महंगाई की सामना करना पड़ता है पाकिस्तान को? ये है कुछ वर्ल्ड मैप। अगर वर्ल्ड मैप में अगर हम आपको देखें पाकिस्तान कहाँ पे है, तो पहले भारत का ही पार्ट हुआ करता था पाकिस्तान, अब पड़ोसी देश हो गया गैस, ये है पाकिस्तान यहाँ पे। अगर हम पाकिस्तान की तुलना ना इंडिया से ना करें यहाँ पे, क्योंकि पाकिस्तान अब और इंडिया की कंपेयर बात करें तो बहुत छोटा छोटा एक हो चुका है यहाँ पे। पाकिस्तान का तुलना है ना सिर्फ एक राज्य, इंडिया के एक राज्य से कर लेंगे, चाहे उत्तर प्रदेश से कर लेंगे चाहे महाराष्ट्र से कर लेंगे। आज भी अगर आप देखोगे पाकिस्तान का जीडीपी बात करो या पाकिस्तान का बजट बात करो, केवल उनका एक जो भारत का एक राज्य है ना वो संभाल लेगा यहाँ पे, है ना। हम तुलना करके भी आपको दिखा देते हैं यहाँ पे। नाउ ये है पाकिस्तान का जीडीपी, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है पाकिस्तान का जीडीपी। कितना जीडीपी का तीन सौ इकतालीस पॉइंट फाइव बिलियन डॉलर कुछ इनका जीडीपी है। हम इंडिया से नहीं कंपेयर करेंगे, इंडिया का जीडीपी बहुत ज़्यादा है यहाँ पे, इनका महाराष्ट्र से केवल कंपेयर कर दे गैस, तो अगर महाराष्ट्र का जीडीपी की अगर बात करें तो लगभग गैस चार सौ नब्बे बिलियन यूएस डॉलर है, और वही है पाकिस्तान का कितना है गैस तीन सौ चौदह है यहाँ पे, देख रहे हैं ना। तो कहीं ना कहीं गैस जीडीपी के मामला में भी गैस भारत का सिर्फ एक राज्य पाकिस्तान से आगे है यहाँ पे। अब तो गैस देख रहे हैं इंडिया का एक राज्य पाकिस्तान पे काफी भारी पड़ सकते हैं यहाँ पे, केवल महाराष्ट्र है यहाँ पे। तो देखो हम हम आपको ये नहीं बोलते कि पाकिस्तान को हम नीचा दिखाना मेरा कोई उद्देश्य नहीं होता है या किसी राज्य या किसी इंसान को, हम सिर्फ ये बताना चाहते हैं कि आखिर क्या रीजन होने के कारण से पाकिस्तान के आम नेता के कारण से गैस आम पब्लिक को भोगना पड़ता है। रीजन क्या होता है कि बहुत सारा सामान गैस पाकिस्तान में प्रोडक्शन नहीं होता है, तो फिर प्रोडक्शन नहीं होता तो जाहिर सी बात है इसे किसी और देश से खरीदना होता होगा, जैसे कि ईरान से, कुवैत से, चाइना से खरीदता होगा। इंडिया से कैसे इतना नहीं खरीद पाता क्योंकि इंडिया और पाकिस्तान का रिलेशनशिप अच्छा नहीं है यहाँ पे। मान लीजिए आटा खरीदना है पाकिस्तान को, सपोज है टमाटर या कोई ऐसा प्रोडक्ट खरीदना है जो पाकिस्तान में उत्पादन नहीं होती है, अब इंडिया से नहीं खरीद सकता, क्यों? क्योंकि झगड़ा हुआ है यहाँ पे, तो खरीदेगा किससे? कैसे ईरान से खरीदेगा। अब ईरान में भाई खुद नहीं उत्पादन होता है, ईरान खुद इंडिया से खरीदता है यहाँ पे, तो इंडिया से ईरान गया और ईरान से कैसे पाकिस्तान आए, तो जाहिर सी बात है अब दो देश घूम के आएगा तो जाहिर सी बात है पाकिस्तान में पैसा तो बढ़ेगा ही, महंगाई तो होगा ही होगा। अगर वही डायरेक्ट खरीद जाता तो रेट सस्ता होता। तो ये सिर्फ किसके कारण गलती है? सिर्फ नेता की गलती के कारण से होती है, और ये जमीनी विवाद के लेके होती है। कैसे पहला रिलेशन सिर्फ आपको बता दें कि इंडिया और पाकिस्तान का रिलेशनशिप काफी अच्छा हो जाए, तो आज भी कैसे पाकिस्तान की जनता काफी अच्छा हो जाएगा यहाँ पे, क्योंकि क्योंकि बहुत सारा सामान गैस पर आप देखो ना, बांग्लादेश का स्थिति देख लो, नेपाल का स्थिति आप देख लीजिए, भूटान का स्थिति देखिए, बहुत सारा सामान का जाता है इंडिया से यहाँ पे। तो ये पाकिस्तान का एक अपने आप में मालूम नहीं उसे क्या ऐसा फील होता है यहाँ पे, जिसके कारण से आम आम जनता को यहाँ पे कैसे भोगना पड़ता है यहाँ पे। नाउ दूसरा रीजन है पाकिस्तान आज भी बहुत सारा सामान गैस चाइना से, ईरान से, यूएई से खरीदता है यहाँ पे। तो ये सब गैस खरीदना कम करे, सेलिंग पे ज़्यादा ध्यान दें यहाँ पे। तो प्रोडक्शन ही नहीं होता है तो फिर कहाँ मार्केट में जाके, इंटरनेशनल मार्केट में जाके बेचेगा यहाँ पे।
है ना। तीसरी बात, नो, तीसरी बात है कि वहाँ का जो भी बजट वगैरह पेश होता है ना, तो डिफेंस पे ज़्यादा ज़्यादा पैसा फोकस करता है। जैसे कि हम बात करें, मान लीजिए बजट सपोज that सौ करोड़ का पेश हुआ है, सपोज that आप मान लीजिए, उसमें से आप देखोगे लगभग दस या बीस करोड़ है ना डिफेंस पे ही दे दिया जाता है। अब मेरे कहना का होता है, आप नेपाल को देखो, भूटान को देखो, बांग्लादेश को देखो, अब इनका उद्देश्य ये नहीं है, इनका उद्देश्य आम पब्लिक को पहले देखना है, उन्हें थोड़ी किसी देश से युद्ध करना है। अब ये जान से गैस इंडिया को दिखाने के लिए, नीचा दिखाने के लिए वो काफ़ी ज़्यादा गैस मिसाइल, तोप, ना जाने क्या क्या चीज़ खरीदता रहता है और इससे इसका कोई परिणाम मिलता नहीं। पहले आप आम जनता को देखिए, पैसा बचे तो आप देश पे देखिए, आपको किससे युद्ध थोड़ी करना है यहाँ पे, मगर आप खुद ही इसमें इन्वॉल्व होते हैं और फिर आपको ये जाके गैस इकोनॉमिक आपका डैमेज कर लेते हैं। ये खुद पे खुद करते हैं, वहाँ के जो नेता हैं ये खुद पे खुद अपना गलतियाँ करते हैं यहाँ पे। आप देखिए काफ़ी सारा इंडिया का आज भी काफ़ी सारा गैस जो सटे कंट्री है वो काफ़ी ज़्यादा हैप्पी है यहाँ पे। देखिए श्रीलंका को देखिए, म्यांमार को देखिए, भूटान को देखिए, नेपाल को देखिए, मगर नहीं पाकिस्तान। हम चीन का बात अलग करेंगे, चीन थोड़ा सा हट के है गैस यहाँ पे। हालांकि इन सब का आज भी आप देखोगे कहीं ना कहीं बहुत सारा कल्चर, चाहे पाकिस्तानी क्यों नहीं, बहुत सारा कल्चर इंडिया से जुड़ा हुआ है, क्योंकि एक समय में गैस इंडिया का ही पार्ट हुआ करता था। नेपाल में भी जाओगे गैस कुछ ऐसा आप गैस इंडिया का कल्चर, नेपाल का कल्चर आपका बहुत कुछ सेम मिलेगा यहाँ पे, है ना। तो ये सब एक छोटा छोटा गलती के कारण से गैस आम जनता को भोगना पड़ता है यहाँ पे। नाउ कुछ यही था गैस, आज के लिए केवल इतना ही था। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you, have a nice day. Now guys, और अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, एक फ्रेंड को शेयर करें।